कि नमस्कार दोस्तों आपके अपने चैनल अनुमिंस यूटूब हिंदी चैनल में आप सभी का फिर्जी स्वागत है तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है USB जहां दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं USB के बारे में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका ये क 2.0, 3.0, 3.1, 3.2 आखिर ये क्या होता है और इसमें क्या डिफरेंस होता है जिसे माल लिजिए कि अगर आपको इलेटोप पर्चेश करने जाते हैं तो वहां पर जो दुकांदार होता है तो अगर दुकांदार वहां पर आपको कहता है कि ये रे लिजिए इसमें 3.1 USB कनेक जाना पाते हैं तो यह जितने भी confusion है इसे वीडियो में हम लिज्कश करने वाले हैं तो इसे प्रपर समझने के लिए आप इस वीडियो को लाश्क जरूर देखें दो चलिए दोस्तों हम वीडियो को सब्सक्राइब करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब क किया तो नीचे दिख रहे है रे कलर के सब्सक्राइब बटण प्रिक करके आप व्ले करते हैं और सब्सक्राइब कर सकतेнес लिए 상태 suivre MAGAR मद भूलेगा इसे क्या होगा कि हमारे चैनल की हर एक नियुँ इंफो fishermen आप तक पहुंच रहे और कोई भी वीडियो आपके मिस्स नहीं होगी तो चलिए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो के साथ मैं नुरा था तो जैसे कि हमारा आज का टॉपिक है USB तो सबसे पहले हम यह बात कर लेते हैं कि यह USB अखिर होता क्या है तो दोस दूसरी जगह करने का काम करता है यानि कि डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का एक माध्यम होता है USB उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं इसके वर्जन के बारे में USB वर्जन क्या होता है तो जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि USB में आपको कई सारे वर्जन आपको मिल जाते हैं जैसे देख सकते हैं USB 1.0, USB 2.0, USB 3.0, USB 3.1 और USB 3.2 इस टाइप का ये जो है आपका USB वर्जन है अब दोस्तों वर्जन क्या होता है ये तो आप जानते होंगे जैसे माली जी की कोई भी चीज अगर बनती है तो सबसे पहले जो है सबसे पहले जो बनती है उसके बाद उसमें कुछ दिनों बाद उसमें कुछ चेंजेज किये जाते हैं चेंज करने के बाद थोड़ा सा उससे और भी बेटर बन जाता है तो वो हमारा हो जाता है सेकेंड वर्जन उसके बाद उसमें कुछ और भी उसमें चेंजेज होते हैं चेंजे करने के बाद ज जो है इसमें कुछ-कुछ changes होते रहते हैं और जो भी चीज होती है उससे बिटर बनाने की कोसिस किया जाता है तो यह वही चीज है जो कि आपका यहां पर वर्जन की रूप में जाना जाता है तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या है यह जो जितने भी वर्ज है जैसे माल लिजिए कि सबसे पहले हमारा 1.0 अगर है तो वह 2.0 से बेश्ट होता है और 3.1 है तो 3.0 से बेश्ट होगा और अगर 3.2 है तो के बारे में अब हम नेक्शच बात कर लेते हैं डाइप के बारे में देख लेते हैं उसे पहला हमारा ाता है वह है USB Type A जहां दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं USB Type A जो कि इसका जो Connector है USB Connector वो इस तरीके का कुछ होता है आप लोगों ने देखा जरूर होगा और आज की डिट में बहुत ही जादे इस्तिमाल भी किया जाता है आपका USB Type A और ये जो है बहुत पहले से आया हुआ है और आज भी ये सबसे जादे इस्तिमाल होता है और आई होब की आगे भी अभी ये बहुत दिनों तक यूज होने वाला है क्योंकि ये जो है बहुत ही अच्छा USB Connector है जो की डाटर ट्रांसफर करने का काम करता है उसके बाद हमारा जो नेक्स टाइप आता है वो है USB Type B जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका जो Connector है ये थोड़ा सा चेंज है जो कि इस तरीके का आपको मिल जाएगा ये जो है आपको कुछ प्रिंटर्स के मॉडल में आपको इस ताइप के या फिर कुछ मॉड़म में भी आपको इस टाइप का कनेक्टर मिल जाता है तो इस ताइप का ये होता है उसके बाद हम लेक्स बात कर लेते हैं USB Type C कि यह तोड़ा सा बिल्गूल अलग है यह इस टाइब का है यह जो है इसो है इस की जो यह पतलीं होती थोड़ी सी पतली होती है जो इस तरीके की होती है और हिसमें ल्ता c हंधा है यानि कि इसमें आपका सही है ऐसा विल्कुल भी नहीं होता है क्योंकि इसमें उल्टा और सिधा दोनों ही सेम होता है जैसा कि माले जिए फॉर एक्जामपल अगर हमारे पास USB टाइप A है तो जब हम अपने डेक्स्टॉप या लेपकॉप में इसे लगाते हैं तो इसमें उल्टा सीधा होता है अगर हम उल्टा लगाते हैं जो भी हमारे USB करेक्टर है उसमें अगर हम उल्टा लगाएंगे तो यह नहीं लगेगा जब हम इसको सीधा लगाएंगे तभी यह उसमें लगेगा लेकिन जो USB टाइप C है इसमें ऐसा नहीं होता है यह जो है आप चाहे उल्टा लगाएं चाह सीधा लगाएं दोनों ही तरफ से यह लग जाता है तो यह इसमें बहुत बड़ी खासियत है इस तरह के से दोस्तों यहां पर हम लोगों ने तीन टाइप के बारे में देखा इसमें और भी टाइप होते हैं जैसे मीनी हो गया माइक्रो हो गया जो कि आ डिफ्रेंसेज है तो आई होब कि जो भी आगे हमारी टेकनोलोजी आने वाली है यानि कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज के डेट में हमाई जो टेकनोलोजी है वो कितनी फास्ट बढ़ रही है तो जहां तक मेरा मानना है कि आगे चल कर जो है USB टाइप इसी ही हर जगा याना कि जैसा कि आप देखते हैं कि अब जितने भी लेट्टॉप हमारे आरा है यह बहुत ही स्लीम बनाने की कोसिज किये जा रहा है यानि कि बहुत ही पतले आपके लेट्टॉप आ रहा है तो उसमें जो है जो आपका USB कनेक्टर होगा वह भी आपका छोटा और उसमें प USB Type A,B,C क्या इसके Type के हिसाब से इसके जो Speed है उसमें भी difference है कि नहीं है तो बहुत सारे ऐसे लोग Confuse होते हैं जो की सोचते हैं कि USB Type B है तो इसका Speed है या कुछ और होगा USB Type C है तो इसका Speed कुछ और होगा अगर A है तो इसका Speed कुछ और होगा लेकिन दोस्तों यहां पर हम एक बात किलियर कर दें कि यहां पर जितनी भी Type है A हो B हो या C हो इस Type के हिसाब से जो है इसके Speed में कोई भी difference नहीं होता है इन सब की Speed है वो बिल्कुल एक जैसी होती है चाहे वो आपका A हो चाहे B हो चाहे C हो उसके बाद आगे हम बात कर लेते हैं USB Version Speed के बारे में जहां दोस्तों अभी तक तो हम लोगों ने देखा कि जो भी यह है हमारे USB Type A, B, C इस Type के हिसाब से इसके Speed में कोई भी difference नहीं है लेकिन अब हम जानेंगे इसके Speed में आखिर किसकी वज़े से difference होता है तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम आपको यह बता दें कि जो USB Type हमारा होता है यानि कि जो भी USB Connector है इसके Version के हिसाब से इसके Speed में अंतर होता है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं USB 1.0 की यहां दोस्तों यह आपका सबसे पुराना USB Connector है यह बहुत ही पहले आया था जैसे लगभग आपका 1995-1995 में यह आपका USB 1.0 आया था यानि कि सबसे पहले तो जब यह आया था सबसे पहले तो काफी जादे खुसी हुई थी कि जहां पर हम डाटा को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर नहीं कर पा रहे थे वहां पर अब हमारे लिए कोई न कोई माध्यम तो आया डाटा ट्रांसफर करने की और यहां पर अगर हम इसके फ्रिकेंसी की बात करें यानि कि डाटा ट्रांसफरी स्पीड की तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इसके जो स्पीड है वो है 12 MB पर सेकेंड जो कि आज के डेट में यह बहुत ही कमी स्पीड है लेकिन उस वक्त जब यह आया था इस्टार्टि अगर वर्जन है अगर आपकी USB कनेक्टर का जो वर्जन है वो 1.0 है तो उसकी जो स्पीड है वो 12 MB पर सेकेंड की होगी उसके बाद नेक्ष्ट हम बात कर लेते हैं USB 2.0 की यहां दोस्तों USB 2.0 जैसा कि आप देख रहे हैं तो USB 2.0 का जो स्पीड है जो फ्रिक्वेंसी यूज होता है जो भी आपका लेप्टॉप है डेक्ष्टॉप है सब में आपको ज्यादे तर जो है USB 2.0 ही मिलेगा क्योंकि अभी इसकी स्पीड है यह बहुत ही अच्छी है और आई होप कि आगे भी यह बहुत दिनों तक यूज होने वाला है उसके बाद नेक्ष्ट हम बात कर लेते हैं USB 3.0 यहां दोस्तों USB 3.0 जो है इसकी स्पीड आपको मिल जाएगी 5GB पर सेकेंड यानि 5GB पर सेकेंड तो बहुत ही कम ऐसे लेप्टॉप या डेक्ष्टॉप है जिसमें कि आपको USB 3.0 मिल जाएगा जैसे माल लेप्टॉप में दो USB 2.0 का है तो माल लेज जो फ्रिक्वेंसी रेट है वो 5GB पर सेकेंड है उसके बाद नेक्ष्ट हम बात कर लेते हैं USB 3.1 की जहां दोस्तों USB 3.1 की जो है यह आपको मिल जाएगी इसकी स्पीड 10GB पर सेकेंड यानि कि इसकी जो आपकी फ्रिक्वेंसी रेट है जो डाटर ट्रांसफर रेट है यह इन तीनों से ही काफी बेश्ट है अभी हम लोगने देखा कि जो वर्शन होता है वर्शन के हिसाप से अपने पिछले वर्शन से काफी बेश्ट होता है तो आप देख सकते हैं यहां पर जो है 1.0 की जो इस पीड है वो 12 MB पर सेकंड पहले थी उसके बाद जो हमारा सादवन हुआ जब टेक्नोलोजी बढ़ी तो USB 2.0 आया 2.0 में आपका मिल जाता है 480 MB पर सेकंड उसके बाद थोड़ा सा और भी डवलपमेंट हुआ तो USB 3.0 आया इसमें आपको इसके फ्रिक्वेंसी मिल जाती है 5 GB पर सेकंड उसके बाद इसके बाद जो आया वो आता है USB 3.1 इसके जो इसके बाद जो आता है वो है USB 3.2 याणि कि USB 3.2 अगर USB connector है तो इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो है 20 GB पर सेकंड जो की सबसे जादे स्वीड है इसकी जो कि इसकी ट्रांसपर रेट है यह सब से जादे है तो अभी तक तो यह बहुत ही कम आ रहा है मार्केट में 3.2 लेकिन आगे ये भी आने लगेगा और इसकी जो स्पीड है ये आपको 20 जीबी पर सेकेंड की मिल जाएगी तो दोस्ते इस तरह के से आज के इस वीडियो में हम लोगों ने USB टाइप A USB टाइप B और USB टाइप C के बारे में जाना और इसके डिफरेंसेज के बारे में जाना और साथ ही साथ इसके वर्जन्स और इसके स्पीड के भी बारे में जाना कि इन सबों में क्या डिफ्रेंसेज होता है तो आई होब कि अभी तक आपका जितना भी डाउट था इस सब को लेके वो सारा कसारा डाउट क्लियर हो गया होगा तो दोस्तो आज की वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प